manrega की तर्ज पर इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना आज से शुरू होने जा रही है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आज सुबह साढ़े दस बजे जयपुर के आगरा रोड स्थित खानिया की बावड़ी के जीर्णोद्धार कार्य का शुभारंभ करके योजना की शुरुआत करेंगे। इसके बाद घाट की घूणी टनल के पास बने अंबेडकर भवन पर सभा का आयोजन किया जाएगा। सभा में भीड़ जुटने की जिम्मेदारी शहर के विधायकों को दी गई है। योजना के तहत राजस्थान के 213 शहरी निकाय क्षेत्रों में निवास करने वाले परिवारों को हर साल 100 दिन रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। इसके लिए राज्य सरकार ने 800 करोड़ का बजट आवंटित किया है। राज्य सरकार का दावा है कि ये देश की इस तरह की सबसे बड़ी रोजगार गारंटी योजना है। योजना में जन आधार कार्ड धारक परिवार आवेदन कर सकेंगे। अभी तक दो लाख पच्चीस हजार से भी ज्यादा परिवार पंजीकृत हो चुके हैं। स्वायत्त शासन विभाग ने इन परिवारों के सदस्यों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए कुल नौ हजार पांच सौ तिरानवे कार्य चिन्हित किए हैं। जॉब कार्डधारी परिवार के 18 से 60 वर्ष की आयु के सभी सदस्य योजना के पात्र होंगे। योजना का क्रियान्वयन करने के लिए राज्य, जिला और निकाय स्तर पर समितियों का गठन कर दिया गया है। योजना के तहत शहरों में जल संरक्षण, पौधरोपण, बावड़ियों का जीर्णोद्धार, स्वच्छता और सैनिटेशन कार्यों के अलावा संपत्ति विरूपण रोकने के कार्य, सेवा कार्य, हेरिटेज संरक्षण से जुड़े कार्य, नगरीय निकायों और सार्वजनिक भूमि के सुरक्षा, चार दीवारी, गार्ड, ऐसे कई कार्य शामिल किए गए हैं। योजना के तहत करीब सवा दो लाख से भी ज्यादा जॉब कार्डधारी हैं, लेकिन काम मांगने वाले लोगों की संख्या कम होना सरकार के लिए चिंता का विषय बना हुआ है। इसके पीछे कम मानदेय को वजह बताया जा रहा है। सरकार ने मिनिमम वेजेस दो सौ उनसठ रुपए से तीन सौ तैंतीस रुपए तय किया है। रोजाना में काम करने वाले लोगों को पारिश्रमिक सीधे खाते में जाएगा। योजना के लिए दो हजार पांच सौ इकसठ विभिन्न पदों पर संविदा के आधार पर भर्ती प्रक्रिया की गई है। योजना के लिए सभी निकायों से संबंधित कार्मिकों और ई मित्र संचालकों का प्रशिक्षण दिया गया है। योजना में श्रम और सामग्री का अनुपात निकाय स्तर पर पिछहत्तर पच्चीस में निर्धारित किया गया है। खास तरह के तकनीकी कार्यों में निर्माण सामग्री लागत और तकनीकी विशेषज्ञों और कुशल श्रमिकों के लिए पारिश्रमिक का भुगतान का अनुपात पच्चीस पिचहत्तर रखा गया है।